नमस्कार, स्वागत है आपका next9 spiritual में। मैं हूं ऋतिक और आज बात करेंगे भोलेनाथ के रहस्य के बारे में। कैलाशपति भगवान देवादिदेव महादेव भोलेनाथ का रूप बड़ा ही निराला है। महादेव का हर स्वरूप मनमोहना है, लेकिन शिव जी के इस रूप में तमाम रहस्य समाये हुए हैं जिनको समझ पाना इतना आसान नहीं है, क्योंकि महादेव के हर रूप से भक्तों के लिए कृपा, दया, करुणा और आशीर्वाद बरसती है। आपको बता दें कि जटाधारी भगवान शिव का सबसे संहारक अस्त्र त्रिशूल है, लेकिन शिव जी के इस त्रिशूल से भी रहस्य जुड़ा है। आज के हमारे इस रिपोर्ट में हम आपको बताने जा रहे हैं भगवान शिव से जुड़े रहस्यों के बारे में। देखिए इस पर हमारी खास रिपोर्ट। शिव देवादिदेव महादेव शिव भोलेनाथ के अनेकों रूप हैं और उनके हर एक रूप का एक न एक रहस्य जरूर है। शिव जी के साथ कई चीजें रहती हैं। आज उनमें से ही कुछ चीजों के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं। शिव के त्रिशूल का रहस्य। दुनिया की कोई भी शक्ति हो, दैहिक, दैविक या भौतिक, शिव के त्रिशूल के आगे नहीं टिक सकती। शिव का त्रिशूल हर इंसान को उसके कर्म के अनुसार ही दंड देता है। घर में सुख समृद्धि के लिए मुख्य द्वार के ऊपर बीचों बीच त्रिशूल लगाएं या बनाएं। त्रिशूल आकृति तभी धारण करें जब आपका मन, वचन और कर्म पर पूरा नियंत्रण हो। अब बात करते हैं महादेव के त्रिपुंड के रहस्य के बारे में। सतोगुण, रजोगुण और तमोगुण तीनों ही गुणों को नियंत्रित करते हैं महादेव। तीनों गुणों को नियंत्रित करने के कारण शिव जी को त्रिपुंड तिलक प्रयोग करना होता है और ये त्रिपुंड सफेद चंदन का होता है। कोई भी व्यक्ति जो शिव का भक्त हो त्रिपुंड का प्रयोग कर सकता है। त्रिपुंड के बीच में लाल रंग का बिंदु विशेष दशाओं में ही लगाना चाहिए। ध्यान या मंत्र जाप करने के समय त्रिपुंड लगाने के परिणाम अत्यंत शुभ होते हैं, यानी कि यह आपके लिए लाभदायक है। अब बात करते हैं भोलेनाथ शिवशंकर की भस्म के रहस्य के बारे में। आप सबको पता है कि भोलेनाथ को भस्मारती पसंद है। भगवान शिव इस दुनिया के सारे आकर्षण से मुक्त हैं। उनके लिए ये दुनिया, मोह माया, सब कुछ एक राख से ज्यादा कुछ भी नहीं है।
सब कुछ एक दिन भस्मीभूत होकर खत्म हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। भस्म इसी बात का प्रतीक है। शिव जी का भस्म से भी अभिषेक होता है, इस बात को आप जान लें। और शिव जी को भस्म से अगर आप अभिषेक करते हैं तो उन्हें बहुत खुशी होती है, वो आप पर प्रसन्न होते हैं। शिव जी के भस्म से भी अभिषेक होने से वैराग्य और ज्ञान की प्राप्ति होती है। घर में धूप बत्ती की राख या कंडे की राख से शिव जी का अभिषेक आप कर सकते हैं। लेकिन गौर कर लें इस बात को कि महिलाओं को भस्म से अभिषेक शिव जी का नहीं करना है, यानी कि महिलाएं भस्म से शिव जी का अभिषेक नहीं कर सकती। अब बात करते हैं जटा से बहती गंगा का रहस्य, उसके बारे में। आप सब जानते हैं कि महादेव की जटाओं से मां गंगा बहती हैं। महादेव की जटाओं की शोभा मां गंगा भी बढ़ाती हैं। मां गंगा महादेव के श्रृंगार का हिस्सा है। शिव जी की जटा में समाई गंगा से जुड़ा रहस्य क्या है, चलिए आपको बताते हैं। महादेव ने राजा सगर के पुत्रों की मुक्ति, लोक कल्याण के लिए गंगा को सिर पर धारण किया। गंगा को धारण किए गए शिव जी के पूजन से पितृदोष से मुक्ति मिलती है। विद्या, बुद्धि और कला के क्षेत्र में भी सफलता मिलती है। आपको बता दें कि भगवान शिव शंकर को स्वयंभू कहा जाता है, जिसका मतलब होता है कि वो अजन्मे हैं, वह न आदि हैं और न अंत। त्रिदेवों में भगवान शिव शंकर को महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त है। भगवान ब्रह्मा सृजनकर्ता, भगवान विष्णु संरक्षक और भगवान शिव विनाशक की भूमिका निभाते हैं। यानी कि ब्रह्मदेव सृष्टि के रचयिता हैं, विष्णुदेव सृष्टि के पालनहार हैं और शिवशंकर इस सृष्टि के संहारक हैं। त्रिदेव मिलकर प्रकृति के नियम का संकेत देते हैं कि जो उत्पन्न हुआ है उसका विनाश भी होना तय है। कहते हैं कि भगवान शिव ने ही सुदर्शन चक्र का निर्माण किया था। यह वही सुदर्शन चक्र है जो भगवान विष्णु के पास है। मान्यता है कि भगवान शिव ने ही अपना सुदर्शन चक्र भगवान विष्णु को दिया था। अगर बात शिव जी की हो और उनके गले में विराजमान वासुकी नाग का नाम ना आए तो ऐसा हो ही नहीं सकता। आपको बता दें कि शिव जी को नागों से बहुत लगाव है। बताया जाता है कि शिव की सेवा करने वाले वासुकी नाग कोई और नहीं बल्कि शेष नाग के भाई हैं। ये वही शेष नाग हैं जो विष्णु की सेवा करते हैं। शेषनाग के भाई ही वासुकी देव हैं जो भगवान भोले शंकर के गले में माला के रूप में विराजमान रहते हैं और शिव शंकर की सेवा करते हैं।
तो ये हैं शिव जी से जुड़े अद्भुत रहस्य। तो जैसा कि हमने आपको हमारे इस प्रोग्राम में भोलेनाथ से जुड़े रहस्यों के बारे में बताया, आगे ऐसी और कहानियों के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए next9 spiritual. नमस्कार।